Hello friends, welcome to crazy GK trick. मैं राजा आप सभी का डेली करंट अफेयर सेशन में स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज है 30 अप्रैल 2022 और आज से संबंधित जितनी भी महत्वपूर्ण घटनाएं होने वाली है उसे मैं आपके लिए डिस्कस करने वाला हूं। ये करंट अफेयर भारत के किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, तो पूरे सेशन को बहुत ध्यान से सुनिएगा। पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए आप हमारे नीचे दी गई टेलीग्राम लिंक और क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। दोस्तों, आज का सेशन शुरू करने से पहले आप सभी के लिए मैं ऊर्जावान पंक्तियां देने वाला हूं, जो आपको दिन भर हमेशा से पॉजिटिव थॉट्स की तरफ लेके जाएंगी। सफलता ऐसे ही नहीं मिलती मेरे दोस्त, इसके पीछे की मेहनत आपको नजर नहीं आती। अपनी आंखों में एक सपना बसा लो और उसे सपने को पूरा करने में अपना जी जान लगा दो, सफलता आपकी कदम चूमेगी। दोस्तों, इन सभी खिलाड़ियों को आप देख रहे हैं जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता या फिर कांस्य पदक जीता या फिर रजत पदक जीता, तो आपको क्या लगता है कि इन्होंने इतनी आसानी से इस मेडल को प्राप्त कर लिया? नहीं, इसके पीछे सालों की मेहनत है, दिन रात की मेहनत है, तब इन्होंने इसे हासिल किया है। आपको भी त्याग करना पड़ेगा, आपको भी तपस्या करनी पड़ेगी, तब जाकर के आप यहां पहुंच पाएंगे। तो दोस्तों, अपने माता-पिता को याद करते हुए आज का सेशन आपको शुरू करना है और पूरा दिन अपने लक्ष्य को पाने के लिए लगा देना है। देखिए फ्रेंड्स, आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के द्वारा अध्यक्ष कौन बने हैं? Who has been appointed by the National Commission for Scheduled Caste? तो इसका सही उत्तर है विजय सांपला। क्या नाम है? विजय सांपला। दोस्तों, इनका नाम याद करने की एक छोटी सी ट्रिक है। दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ अनुसूचित जाति। दोस्तों, हमारे जो अनुसूचित जाति के भाई और बहन हैं वो किसको? प्रकृति को प्रेम करते हैं। तो प्रकृति में क्या आता है? सांप भी आता है, स्नेक भी आता है। तो आप इस प्रकार से याद रख सकते हैं, अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष विजय सांपला हैं। दोस्तों, इनकी नियुक्ति दोबारा हुई है, दूसरी बार national commission for schedule caste के प्रेसिडेंट बने हैं। सांपला जो हैं, पंजाब चुनाव से पहले इन्होंने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया था और इन्होंने चुनाव लड़ा था। इनकी नियुक्ति किसके द्वारा होती है? तो देश के राष्ट्रपति के द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है। राष्ट्रपति कौन है? रामनाथ कोविंद जी हैं। अब यहां पे बात आ रही राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की, नेशनल शेड्यूल्ड कास्ट कमीशन की। तो मैं आपको इनके बारे में सारे इंपॉर्टेंट डिटेल्स देता हूं, कैसे इसका संवैधानिक प्रावधान है। बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले जानते हैं कि इस आयोग का गठन कब हुआ। 19 फरवरी 2004 को इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ है। किस आर्टिकल में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के बारे में बताया गया है? आर्टिकल 338 में।
दोस्तों, इसमें क्या है, इसका कार्य क्या है? तो इसका कार्य है अनुसूचित जातियों की हितों की रक्षा करना। शेड्यूल कास्ट के जो जाति के लोग हैं उनकी हितों की रक्षा करना, उनके राइट्स की रक्षा करना। दोस्तों, जो प्रेसिडेंट होता है, जो वाइस प्रेसिडेंट होता है और इसके तीन अन्य सदस्य होते हैं, इनकी नियुक्ति कौन करता है? प्रेसिडेंट करता है। दोस्तों, एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जो मुझे आपको बताना है, ध्यान से सुनिएगा। आर्टिकल 15(4, 15(4, इसमें अनुसूचित जाति की वेलफेयर के लिए, उन्नति के लिए स्पेशल प्रोविजंस दिए गए हैं। दोस्तों, अनुसूचित जाति से संबंधित एक और आर्टिकल है, आर्टिकल नंबर 17, जिसमें प्रोहिबिशन ऑफ अनटचेबिलिटी है, अस्पृश्यता को समाप्त करना यानी छुआछूत को खत्म करने के प्रावधान दिए गए हैं। 2004 में अनुसूचित जाति और जनजाति आयोग के दो अलग-अलग आयोग में से बदल दिया। पहले ये दोनों आयोग साथ में थे और 2004 में इन दोनों आयोग को सेपरेट कर दिया गया। चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं सेकंड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की ओर। हाल ही में भारत और किस देश के राजनयिक संबंधों के 70 साल पूरे हो गए हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, हाल ही में भारत और जापान देश के राजनयिक संबंधों के 70 साल पूरे हो गए हैं। ये कब पूरे हुए हैं? 28 अप्रैल को। दोस्तों, इस अवसर पर जापान के प्रधानमंत्री, इनका क्या नाम है? फूमियो किशिदा, इन्होंने हिंदी में ट्वीट करते हुए दोनों देशों को शुभकामनाएं प्रदान की। दोस्तों, भारत और जापान के बीच में जो राजनयिक संबंध है कब स्थापित हुए थे? 28 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को, 1952 को। एक महत्वपूर्ण जानकारी जो भारत और जापान से संबंधित है, दोस्तों, भारत और जापान क्वाड देश के सदस्य हैं। 24 मई को टोक्यो में क्वाड देशों की बैठक होने वाली है, जिसमें पीएम मोदी भाग लेंगे। अब यहां पे बात आ रही क्वाड की। आइए समझते हैं कि क्वाड क्या है, क्वाड का मकसद क्या है, क्यों बनाया गया। सबसे पहले तो इसके फुल फॉर्म को जानते हैं। तो क्वाड का फुल फॉर्म है क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। इसमें चार देश है। कितने देश है इसमें? चार देश हैं। चार देशों को याद करने की मैं ट्रिक बता देता हूं। जय, तो देखिए आप याद रखिएगा जय, जे से जापान, ए से अमेरिका, ए से ऑस्ट्रेलिया, आई से इंडिया। ये चार देश शामिल हैं क्वाड में, भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। दोस्तों, क्वाड संगठन का गठन क्यों किया गया, अब सवाल ये उठता है, तो मैं आपको बता देता हूं। ये मुक्त, खुले और समृद्ध भारत प्रशांत क्षेत्र को सुनिश्चित करने और उसके समर्थन के लिए इन सभी देशों का संगठन है। दोस्तों, क्वाड की अवधारणा सबसे पहले किसने रखी थी? 2007 में जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे के द्वारा प्रस्तुत की गई थी। क्वाड समूह की स्थापना कब हुई है? 10 साल बाद 2017 में नवंबर में इसकी स्थापना हुई है। देखिए, इसका प्रमुख उद्देश्य है हिंद प्रशांत क्षेत्र को किसी बाहरी शक्ति, खासकर चीन का जो इफेक्ट है, उससे मुक्त करने के लिए रणनीति बनाना। चलिए friends, third important current affairs की ओर ध्यान से सुनिएगा। भारतीय नौसेना के द्वारा किस मिसाइल के एंटी टैंक संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? The anti tank version of which missile has been successfully test fired by the Indian Navy. तो दोस्तों, इस मिसाइल का नाम है ब्रह्मोस। क्या नाम है इसका? ब्रह्मोस नाम है।
दोस्तों, भारतीय नौसेना और अंडमान और निकोबार के कमान दोनों ने संयुक्त रूप से ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के एंटी टैंक वर्जन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। दोस्तों, एंटी टैंक वर्जन का मतलब है कि ये टैंक को टारगेट करेगा, टैंक को खत्म करेगा, टैंक को नष्ट करेगा। दोस्तों, हाल ही में भारतीय नौसेना ने एक और परीक्षण किया, कहां पर? हिंद महासागर में स्टील्थ डिस्ट्रॉयर से ब्रह्मोस मिसाइल के एडवांस एडिशन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। ये स्टील्थ डिस्ट्रॉयर का मतलब क्या होता है मैं आपको बता देता हूं, ध्यान से सुनिएगा। स्टील्थ डिस्ट्रॉयर का मतलब होता है कि ये चोरी से चुपके से, यानी कि किसी के रडार में आने वाला नहीं, ब्रह्मोस मिसाइल को कोई ट्रैक नहीं कर सकता, इसे कहते हैं स्टील्थ डिस्ट्रॉयर। दोस्तों, यहाँ पे बात आई ब्रह्मोस की, तो ब्रह्मोस की पूरी हिस्ट्री, ब्रह्मोस का पूरा पोस्टमार्टम कर लेते हैं। तो ब्रह्मोस को बनाया है भारत के डीआरडीओ ने और रूस के एनपीओएम ने। ये दोनों मिसाइल के यानी रक्षा उपकरण बनाने का कार्य करती हैं। ब्रह्मोस रशिया और भारत दोनों ने मिलकर बनाया, ठीक है। भारत की ब्रह्मपुत्रा नदी और रूस की मोस्कावा नदी पर दोनों के नाम पर रखा गया है ब्रह्मोस का नाम। यहां पर आप देखें ब्रह्मोस, तो देखिए ब्रह्म यानी ब्रह्मपुत्रा और मोस मतलब मोस्कावा रिवर। दोस्तों, इसे हम मल्टी प्लेटफॉर्म मिसाइल कहते हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका यह मतलब हुआ कि आप इसे जमीन से या फिर हवा से या फिर समुद्र से आप कहीं भी से इसे लॉन्च कर सकते हैं। इसे दूसरे नाम से भी हम जानते हैं और इसका एक पॉलिसी है, इसका एक सिद्धांत है, दागो और भूल जाओ। एक बार आपने टारगेट को सेट कर दिया तो ये जा करके टारगेट को खत्म कर देगा। दोस्तों, ब्रह्मोस की स्पेशलिटी बात करें तो ये 200 से लेके 290 से लेके 300 किलोमीटर, आप 250 से 300 किलोमीटर तक की इसकी रेंज है, ठीक है। ब्रह्मोस सबसे तेज क्रूज मिसाइलों में से एक है। इसकी स्पीड है 2.8 मैक, ध्वनि की गति से लगभग मान लीजिए तीन गुना। दोस्तों, आइए जान लेते हैं भारत और रूस के बीच में रक्षा संबंधी समझौते को जान लेते हैं कि भारत ने रूस से क्या-क्या खरीदा है। तो देखिए, भारत ने छह ए I P powered पनडुब्बियां खरीदी हैं। भारत ने फ्रिगेट और गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर खरीदे हैं। भारत ने विमान वाहक खरीदा है। इसके अलावा भारत ने सुखोई और मिग जेट को भी खरीदा है। एस फोर हंड्रेड हाल ही में S four hundred anti missile system को भी परचेस किया है भारत ने, किससे? रूस से। देखिए friends, next important current affairs की ओर बढ़ते हैं। पीएम जन आरोग्य योजना के तहत 100% परिवारों को शामिल करने वाला देश का पहला जिला कौन बन गया है? Which has become the first district in the country to cover 100% of the household under PM Jan Arogya Yojana. Important question है, ध्यान से सुनिए। तो हाल ही में ये जो जिला बना है सांबा बना है। सांबा कहां पर है? जम्मू कश्मीर यूटी में है। जम्मू संभाग का सांबा जिला पीएम जन आरोग्य योजना के तहत पूरी तरीके से 100% परिवारों को उसमें शामिल करने वाला देश का पहला जिला बन गया है। देखिए फ्रेंड्स, पीएम जन आरोग्य योजना में शामिल करने के लिए जो अभियान है सांबा जिले में 11 अप्रैल से लेकर 21 अप्रैल तक चला।
राज्य स्वास्थ्य एजेंसी के विशेष पंजीकरण अभियान के तहत ये अचीवमेंट हासिल हुआ है। अब यहाँ पे बात आ रही प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की, तो इसके बारे में भी आप जानना चाहेंगे, मैं आपको बताऊंगा भी, क्योंकि इससे संबंधित बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना यानी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, जो पूरी तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा फंडेड है। इसके तहत क्या होता है दोस्तों, हर एक जो लाभार्थी का परिवार है वो पब्लिक जगह यानी कि हॉस्पिटल्स में, पब्लिक हॉस्पिटल्स में या फिर प्राइवेट हॉस्पिटल में जो लिस्टेड है वहां पर जाकर के सेकेंडरी या फिर टर्सरी स्वास्थ्य उपचार के लिए हर साल पांच लाख रुपए का बीमा कवर प्रदान किया जाता है। देखिए, अब ये सवाल उठता है कि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत कहां से हुई, तो झारखंड की रांची से हुई। कब हुई? तेईस सितंबर 2018 को। झारखंड की कैपिटल रांची है। देखिए friends, fifth important current affair आपके सामने रहा। एल्वेरा ब्रेटो का इक्यासी साल की उम्र में हाल ही में निधन हो गया। वह किस खेल से संबंधित थी? तो इसका आंसर है हॉकी। दोस्तों, ये हॉकी की प्लेयर थी जिनका हाल ही में निधन हुआ है। भारतीय महिला हॉकी टीम की पूर्व कप्तान थी कौन? एल्वेरा ब्रिटो। दोस्तों, एल्वेरा ने कर्नाटक की घरेलू टीम को सात राष्ट्रीय खिताब भी दिलाए हैं। इसके अलावा 1960 से लेकर 1967 तक डोमेस्टिक सर्किट पर इन्होंने राज भी किया है। एक इंपॉर्टेंट उपलब्धि है, 1965 में इन्हें अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अब यहाँ पे अर्जुन पुरस्कार की बात आ रही है तो अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत कब से हुई है? 1961 से। अर्जुन पुरस्कार में कितनी राशि प्रदान की जाती है? 15 लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती है। कितनी? 15 लाख रुपए की राशि। इसके साथ दोस्तों अर्जुन की कांस्य प्रतिमा और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। दोस्तों, अर्जुन पुरस्कार प्राप्त करने वाली ये दूसरी महिला हॉकी खिलाड़ी बनी है। इन्होंने ऑस्ट्रेलिया, श्रीलंका और जापान के खिलाफ मैचों में भारत का रिप्रेजेंटेशन भी किया है। चलिए फ्रेंड, चलते हैं सिक्स्थ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की ओर। 2022-23 के लिए नैस्कॉम के प्रेसिडेंट के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इनका क्या नाम है? इनका नाम है कृष्णन रामानुजम। दोस्तों, कृष्णन जो थे नैस्कॉम के इसके पहले वाइस प्रेसिडेंट थे, अब ये प्रेसिडेंट बना दिए गए हैं। दोस्तों, कृष्णन जी का स्थान खाली हो गया है तो उपाध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? अनंत महेश्वरी 2022-23 के लिए नैस्कॉम के वाइस प्रेसिडेंट नियुक्त किए गए हैं। अब यहाँ पे नैस्कॉम की बात आ रही है तो नैस्कॉम का तो फुल फॉर्म आप जान गए होंगे, national association of software and services companies. इसकी स्थापना जान लेते हैं। तो इसकी स्थापना फ्रेंड्स 1988 में हुई, 1988 में। ये सॉफ्टवेयर उद्योग के संघ के रूप में इसकी स्थापना हुई है। ये भारत में टेक उद्योग का प्रमुख व्यापार निकाय है। दोस्तों, यहाँ पे हमने नियुक्ति की बात की है तो मैं आपको हाल ही में हुई नियुक्तियों के बारे में बताने वाला हूं, ध्यान से सुनिएगा। टाटा डिजिटल के प्रेसिडेंट बनाए गए हैं एन चंद्रशेखरन। हज समिति के प्रेसिडेंट बनाए गए हैं एपी अब्दुल्ला कुट्टी। दिल्ली के हाल ही में मुख्य सचिव बनाए गए, मैंने आपको पढ़ाया था, इनका नाम है नरेश कुमार।
अजय कुमार सूद को भारत के प्रधान वैज्ञानिक वैज्ञानिक सलाहकार नियुक्त किया गया है। हाल ही में सैन्य अभियान के महानिदेशक बनाए गए हैं मनोज कुमार कटिहार। भारतीय सेना अध्यक्ष बनाए गए हैं उनतीस नंबर के मनोज पांडे जी। इकबाल सिंह लालपुरा को दोबारा से अल्पसंख्यक आयोग का प्रेसिडेंट बनाया गया है। सेवेंथ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया गया? When was international dance day celebrated? तो देखिए फ्रेंड्स, हर साल ये 29 अप्रैल को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? दुनिया भर के लोगों को नृत्य के इंपॉर्टेंस के बारे में, डांस के इंपॉर्टेंस के बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए इसे मनाया जाता है। दोस्तों आधुनिक बैले, देखिए मॉडर्न बैले, बैले एक प्रकार का डांस फॉर्मेट होता है, बैले डांस आपने सुना होगा। इसके निर्माता, इनका नाम है जीन जॉर्जेस नूवरे। इनकी जयंती को मनाने के लिए इंटरनेशनल डांस डे मनाया जाता है। पहली बार इसकी मनाने की घोषणा किसके द्वारा की गई? 1982 में इंटरनेशनल डांस काउंसिल के द्वारा। दोस्तों यहाँ पे हम डांस की बात कर रहे हैं तो आइए जान लेते हैं कि भारत में क्लासिकल डांस कहाँ पर होते हैं। तो देखिए सबसे पहला है भरतनाट्यम। तो भरतनाट्यम, भरतनाट्यम तमिलनाडु में होता है, ठीक है। दोस्तों इसे हम क्लासिकल डांस क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें एक स्पेशलिटी होती है, इसमें रूल्स होते हैं डांस के, कुछ फॉर्मेट होते हैं, इसलिए इसे हम क्लासिकल डांस भी कहते हैं। देखिए उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में कथक डांस होता है। कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश। ओडिसी नाम से स्पष्ट है उड़ीसा। कथकली, कथकली केरल। देखिए फर्क है, कथक जो है ये यूपी में है, कथक जो है ये यूपी में है और कथकली केरल में है। देखिए नेक्स्ट क्लासिकल डांस है सत्तिरिया, जो कि कहां पर होता है? असम में। मणिपुरी नाम से स्पष्ट है मणिपुर में। मोहिनीअट्टम ये केरल में। एट्थ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर ये रहा, वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम लगाने वाला पहला शहर कौन बना है? Which has become the first city to install vacuum based sewer system? Important question है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये सिस्टम लगाया गया कहां पर? आगरा में। ये कैसे काम करेगा मैं आपको समझाता हूं। उत्तर प्रदेश के आगरा में वैक्यूम बेस्ड सीवर सिस्टम लगाया गया और देश का ये पहला शहर बन गया है। इसमें 112 चैम्बर बनाए गए हैं। कितने? 112 चैम्बर बनाए गए हैं, जिसमें क्या लगा हुआ है? इसमें सेंसर लगा हुआ है। दोस्तों जैसे ये चोक होगा या कोई भी परेशानी इसमें आएगी तो वैक्यूम सीवर का जो सिस्टम है ये अपने आप क्या करेगा? अलर्ट जारी कर देगा। इसके द्वारा किसी भी लैपटॉप पर जीआईएस आधारित सेंसर से हमें लोकेशन और समस्या का हमें पता चल जाएगा और हम उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। सीवर कनेक्शन के कार्य की जो अनुमानित लागत है ये है 100 करोड़ रुपए। कितनी? 100 करोड़ रुपए। ये टेक्निक किस देश के द्वारा अप्लाई की जा रही है? तो नीदरलैंड के द्वारा। नीदरलैंड जो है 5 सालों तक रख रखाव और पूरी देखभाल करेगा, खासकर निचले इलाकों में इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। अब हमारी अगली नॉलेज फैक्ट्री आपके सामने है, नॉलेज का तड़का आपके सामने है। मैं आपको बताने वाला हूं वर्तमान में कौन क्या।
सबसे पहले बात करेंगे राष्ट्रपति की। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद पर ध्यान देने वाली बात यह है कि भारत के फोर्टीन्थ नंबर के प्रेसिडेंट हैं। उपराष्ट्रपति कौन है? वेंकैया नायडू हैं, जो कि भारत के तेरहवें नंबर के उपराष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्राइम मिनिस्टर की। तो यह नरेंद्र मोदी सभी जानते हैं। याद रखिएगा ये भारत के पंद्रहवें नंबर के प्रधानमंत्री हैं। मुख्य न्यायाधीश कौन है? एन वी रमना, और ये फोर्टी एट्थ नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं। राज्यसभा के सभापति कौन है? वेंकैया नायडू। राज्यसभा के उपसभापति का क्या नाम है? तो इनका नाम है हरिवंश नारायण सिंह। राज्यसभा के महासचिव हाल ही में बनाए गए, मैंने आपको बताया था, प्रमोद चंद्र मोदी। राज्यसभा में विपक्ष के नेता का क्या नाम है? मल्लिका अर्जुन खाड़गे। इन सभी पॉइंट्स को याद रखिएगा, निश्चित ही इससे एक प्रश्न पूछा जाएगा आने वाले एग्जाम में। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको महत्वपूर्ण सूचना दे दूं, यदि आप हर महीने की मंथली करंट अफेयर्स की ई बुक प्राप्त करना चाहते हैं तो ये अवेलेबल है हमारे क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन में। दोस्तों 50% ऑफ के साथ ये अवेलेबल है। आप हमारे क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन को डाउनलोड करके ई बुक को प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा अमेजिंग कोर्सेज हैं जैसे advance maths course, M P G K course, computer course, English course, reasoning course. आप एक्स्ट्रा 50% का ऑफ भी पा सकते हैं, कूपन यूज कीजिए मैथ्स। इसके अलावा यहाँ पे एमपी कोर्स में एमपी फिफ्टी का इस्तेमाल करें। इसके अलावा आप क्रेजी का इस्तेमाल करें कंप्यूटर कोर्स के लिए। यहाँ पर सारे कूपन कोड लिस्टेड हैं, आप इन सभी को नोट कर लें और इनका फायदा उठा सकते हैं। क्रेजी जीके ट्रिक एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया गया है कि आप गूगल प्ले स्टोर में जाकर के सर्च कीजिए और एंजॉय कीजिए अपने फेवरेट कोर्सेज को। देखिए friends, ninth important current affair आपके सामने रहा। हाल ही में किस देश ने पोलैंड और बुल्गारिया को रूबल में भुगतान करने में विफलता के कारण गैस की सप्लाई को रोक दिया है? तो ये फैसला किसने किया है? रशिया ने। किसने किया है? रशिया ने। दोस्तों रशिया की करेंसी क्या है? रशिया की करेंसी रूबल है। रूबल रशिया की मुद्रा है। रूस ये कह रहा है कि वो जो भी अपना पेमेंट लेगा रूबल में ही करेगा। पोलैंड और बुल्गारिया दोनों देशों ने रूबल में भुगतान करने से मना कर दिया है, इसलिए रूस ने फैसला किया है कि दोनों देशों को नेचुरल गैस की सप्लाई वो रोक देगा। अब आई लोकेशन में देख लेते हैं कि पोलैंड कहां पर है और रशिया कहां पर है। देखिए रशिया है, आप यहां पर देख पा रहे हैं, ये यूरोप कॉन्टिनेंट में है पोलैंड और ये है बुल्गारिया। देखिए फ्रेंड्स, आज का आखिरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। तो देखिए, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश में नए राजनयिक मिशन के उद्घाटन को मंजूरी दी है? तो देखिए हाल ही में फैसला किया है केंद्रीय मंत्रिमंडल ने लिथुआनिया देश में नए राजनयिक मिशन के उद्घाटन के लिए।
इससे क्या होगा, भारत और लिथुआनिया के बीच में जो रिलेशन है और भी मजबूत होंगे और गहरे होंगे। दोस्तों ये बाल्टिक क्षेत्र में भारत का पहला पूर्ण दूतावास होगा। तो देखिए यहाँ पे बाल्टिक क्षेत्र आ रहा है, तो बाल्टिक क्षेत्र का मतलब क्या है, बाल्टिक रीजन का मतलब क्या है? बाल्टिक राज्य उन बाल्टिक क्षेत्र को कहते हैं जिन्हें रूस साम्राज्य से पहले विश्व युद्ध के समय, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय में स्वतंत्रता मिली। इसमें तीन देश शामिल हैं, ठीक है। पहला है लटविया, दूसरा यहाँ पर देखिए लुथानिया जहां पर भारत अपना दूतावास खोल रहा है, और तीसरा यह है एस्टोनिया। दोस्तों लिथुआनिया में राजनयिक मिशन के खुलने के बाद भारत लिथुआनिया के साथ अपने राजनैतिक यानी पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल संबंध को, इकोनॉमिकल रिलेशन को और भी विस्तार दे सकता है और भी इसे बढ़ा सकता है। देखिए फ्रेंड्स, लिथुआनिया भारत में दूतावास खोल चुका है और ये पहला बाल्टिक देश है। कब? 2008 में इसे खोल चुका है। यहाँ पे लिथुआनिया की बात आ रही है तो मैं आपको बता देता हूँ, ये उत्तरी यूरोप के बाल्टिक क्षेत्र का देश है, जैसा कि मैंने आपको समझा दिया है। ये लतविया, बेलारूस, यहाँ पर देखिए आप, ये बेलारूस है। इसके अलावा यहाँ पर देखें आप रूस, स्वीडन और बाल्टिक सागर के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। इसकी कैपिटल क्या है? इसकी कैपिटल है विनियस। क्या कैपिटल है इसकी? विनियस। दोस्तों नेक्स्ट नॉलेज फैक्ट्री आपके सामने है। आज मैं आपको बताने वाला हूं नॉलेज के तड़के में भारत में राज्यों के मुख्यमंत्रियों के नाम के बारे में। हाल ही में पंजाब के मुख्यमंत्री बनाए गए, इनका नाम है भगवंत मान। ये आम आदमी पार्टी से रिलेटेड है। अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू जी हैं। असम के मुख्यमंत्री हैं हिमंत बिस्वा शर्मा। कौन है? हिमंत बिस्वा शर्मा। नेक्स्ट है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी हैं। भूपेश बघेल छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी हैं। मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह हैं। भूपेंद्र रजनीकांत पटेल ये गुजरात के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। अब आइए चलते करंट अफेयर्स की रसमलाई यानी 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को डिस्कस कर लेते हैं। किस देश के डेस्मंड टूटू का 26 दिसंबर 2021 को हाल ही में निधन हो गया? ये दक्षिण अफ्रीका के थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। जेडीयू के किस राज्यसभा सदस्य का हाल ही में निधन हो गया? इनका नाम है महेंद्र प्रसाद। हाल ही में किस प्रदेश में विश्व संगीत तानसेन उत्सव का आयोजन किया जा रहा है? तो कहां पर? हर साल मध्य प्रदेश में इसका आयोजन किया जाता है। हाल ही में इंटरनेशनल ऑटोमोबाइल फेडरेशन का प्रेसिडेंट किसे चुना गया है? मोहम्मद बिन सुलेयम को। आरबीएल बैंक के सीईओ और एमडी के रूप में हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? इनका नाम है राजीव आहूजा। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपसे क्वेश्चन करने वाला हूं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। तो आपका पहला प्रश्न है, राज्यसभा के महासचिव कौन है? क्वेश्चन नंबर टू, भरतनाट्यम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? क्वेश्चन नंबर थ्री, अल्पसंख्यक आयोग के वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? क्वेश्चन नंबर फोर, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना कब शुरू की गई? क्वेश्चन नंबर फाइव, जापान के प्राइम मिनिस्टर कौन है? इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देने हैं।
अब बारी है 29 अप्रैल 2022 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के रिवीजन करने की। तो पहला प्रश्न आपके सामने है, संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन से हाल ही में कौन सा देश हट गया है? दोस्तों ये फैसला रूस ने लिया है। रॉबर्ट गोलोब किस देश के प्रधानमंत्री चुने गए हैं? ये स्लोवेनिया के प्रधानमंत्री बनाए गए हैं। तमिलनाडु सरकार द्वारा अल्पसंख्यक अधिकार दिवस कब मनाया गया? तो देखिए कब मनाया जाएगा, तो ये हर साल 18 दिसंबर को मनाया जाएगा। Twenty first world congress of accountants 2022 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ये मेजबानी भारत देश करेगा। फिफ्थ इंपॉर्टेंट रिवीजन क्वेश्चन ये रहा, विश्व टीकाकरण सप्ताह कब से कब तक मनाया गया? 24 से 30 अप्रैल। हर साल अप्रैल के लास्ट वीक में मनाया जाता है। यूएनईपी ने champions of the earth life time achievement award से हाल ही में किसे सम्मानित किया है? सर डेविड एटनबरो को। F one Emilia Romagna Grand Prix 2022 को किसने जीता है? मैक्स वेरस्टैपेन ने। International Chernobyl disaster remembrance day कब मनाया जाता है? हर साल 26 अप्रैल को। नाइन्थ इंपॉर्टेंट रिवीजन क्वेश्चन ये रहा, हाल ही में किस देश ने पाम ऑयल के निर्यात पर, एक्सपोर्ट पर बैन लगाया है? तो ये फैसला इंडोनेशिया ने किया है। भारत 70% पाम ऑयल का इंपोर्ट करता है इंडोनेशिया से। The magic of Mangalajodi, the Sikh history of East India, इस पुस्तक का विमोचन हाल ही में किसने किया है? उड़ीसा के वर्तमान मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने। तो दोस्तों ये थे 29 अप्रैल के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन। हमने डेली करंट अफेयर में 30 अप्रैल के करंट अफेयर्स को भी कवर कर लिया है। आज के सेशन का टारगेट 4000 लाइक्स का है और मुझे विश्वास है कि आज आप इसे पूरा करेंगे। ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करें। फॉलो कीजिए क्रेजी जीके ट्रिक को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। पहली बार हमारे चैनल पर आ रहे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन बटन दबा दें ताकि आपको हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। हमारा मकसद है आपको कम समय में quality current affair static GK provide करना। Keep liking, keep sharing your channel crazy GK trick. Thank you friends. जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जय हिंद, जय भारत।